Hello student, Kalyani juniors के ऑनलाइन प्लेटफॉर्म पर आपका बहुत बहुत स्वागत है। मैं हूं लखन दायमा, आपको कक्षा 8 की हिंदी बसंत भाग 3 पढ़ा रहा हूं। फ्रेंड, अभी हमने आपको कुछ समय पहले ही या कुछ देर पहले ही आपको बसंत भाग 3 का पाठ 5 चिट्ठियों की अनूठी दुनिया की व्याख्या हमने आपको बताई थी। अब हम इसमें शुरू कर रहे हैं इसके प्रश्न उत्तर। तो चलिए बच्चों, देखिए इसमें इसके प्रश्न उत्तर। तो पहला प्रश्न है कि पत्र जैसा संतोष फोन या एसएमएस का संदेश क्यों नहीं दे सकता? ये है प्रश्न पहला। ठीक है, तो इसका उत्तर क्या है? तो इसका उत्तर यह होता है कि पत्र जैसा संतोष फोन या एसएमएस का संदेश नहीं दे सकता। उसके कारण कुछ निम्नलिखित हैं। मतलब पहले हमारे पास जो पत्र आते थे उससे हमें जो संतुष्टि प्राप्त होती थी, जितना सेटिस्फेक्शन हमें प्राप्त होता था, वह आज हमें इन व्हाट्सएप के एसएमएस से क्यों संतुष्टि प्राप्त नहीं होती? आ रहा समझ में? तो यही इस प्रश्न का उत्तर हम आपको बताने जा रहे हैं। तो देखिए इसमें पहला कि फ़ोन या एसएमएस के संदेशों को संभाल कर भविष्य के लिए रखा नहीं जा सकता। जैसे हम पत्र को संभाल कर रख सकते हैं भविष्य के लिए, ऐसे हम फ़ोन के एसएमएस या व्हाट्सएप के जो मैसेज होते हैं इनको संभाल कर लॉन्ग टाइम तक भविष्य के लिए नहीं रख सकते। ये पहला कारण है इसका, इसलिए अपने को संतुष्टि प्राप्त नहीं होती। दूसरा है कि पत्र यादों को सहेज कर रख सकते हैं जबकि फ़ोन या एसएमएस को नहीं। तो हम पत्र को याद के रूप में, याददाश्त के रूप में, यादगार के तौर पर हम पत्र को रख सकते हैं, लेकिन क्या ऐसे मैसेज को रख सकते हैं? क्या क्या व्हाट्सएप में जो मैसेज सेंड करते हैं इसको रख सकते हैं क्या? नहीं रख सकते। ठीक है, इसके बाद फिर संभाल कर रखे गए पत्रों को भविष्य में कभी भी पढ़ा जा सकता है और उनसे प्रेरणा प्राप्त की जा सकती है। जब हम किसी पत्र को संभाल कर रखते हैं तो उसे हम कभी भी भविष्य में पढ़ सकते हैं और उससे हमें कुछ ना कुछ सीखने को मिलता है या कुछ ना कुछ प्रेरणा हमें अवश्य मिलती है। ठीक है, इसके बाद में जबकि जो फ़ोन या एसएमएस को लंबे समय तक बाद में न सुना जा सकता है और न ही उसे पढ़ा जा सकता। आ रहा समझ में? तो जो भी फ़ोन के एसएमएस होते हैं उसको हम लॉन्ग टाइम तक न तो सुन सकते हैं और न ही उसे हम सहेज कर या संभाल कर उसे रख सकते हैं। ठीक है, और नहीं उसको पढ़ा जा सकता है। फिर इसके बाद में बड़े-बड़े लेखकों, पत्रकारों, उद्यमी, कवि, प्रशासक आदि के पत्रों को अनुसंधान का विषय बनाया जा सकता है, जबकि जो फ़ोन के एसएमएस होते हैं उन्हें नहीं बनाया जा सकता। ठीक है, तो इसमें क्या है लास्ट पॉइंट, तो आपको ध्यान रखना है कि जो बड़े-बड़े लेखक होते हैं, पत्रकार होते हैं, उद्यमी, उद्यमी का मतलब होता है बेटा व्यवसायी वर्ग, है ना, तो जो व्यवसाय करता है उसे हम कहते हैं उद्यमी।
तो जो उद्यमी होते हैं, कवि होते हैं, प्रशासक होते हैं, इनके पत्रों को अनुसंधान का विषय बनाया जा सकता है कि ये लोग पत्र किस तरीके से लिखते थे, लेकिन ये जो फ़ोन के एसएमएस होते हैं इनको अनुसंधान का विषय नहीं बनाया जा सकता। ठीक है, तो ये है प्रश्न पहले का उत्तर। ठीक है, तो आई होप आप लोग इसको अच्छे से समझ गए होंगे। अब आगे देखिए इसमें प्रश्न दो। तो प्रश्न दो है आपका कि पत्र को खत, कागज, उत्तरम, जाबू, लेख, कडिद, चिट्ठी इत्यादि कहा जाता है और इन शब्दों से संबंधित भाषाओं के नाम बताइए। ठीक है बेटा, तो जितने भी शब्द हमने आपको बताए हैं ये सब पत्रों के नाम होते हैं। तो कौन-कौन सी भाषा में क्या कहा जाता है पत्र को, तो यहाँ पर देखिए इसमें तो विभिन्न भाषाओं में पत्र के नाम निम्नलिखित होते हैं। ठीक है, तो पहला देखिए यहाँ पर भाषा का नाम है संस्कृत। तो संस्कृत में क्या कहा जाता है, पत्र कहते हैं। ठीक है, इसके बाद फिर उर्दू में क्या कहते हैं, तो उर्दू में इसे खत कहा जाता है। ठीक है, फिर इसके बाद में कन्नड़ भाषा में इसे क्या कहा जाता है, तो कन्नड़ भाषा में कागद कहा जाता है। ठीक है, फिर इसके बाद तेलुगु भाषा में पत्र को क्या कहते हैं, तो तेलुगु भाषा में पत्र को उत्तरम, जाबू और लेख कहा जाता है। ठीक है, फिर इसके बाद में तमिल भाषा में, तो तमिल भाषा में कडिद कहा जाता है पत्र को। आ रहा समझ में? तो ये आपको ध्यान रखना है। अब ये भाषाएं कहाँ कहाँ बोली जाती हैं, तो संस्कृत तो अपने पूरे भारत में पहले चलती थी, लेकिन अब नहीं चलती है, स्कूलों में पढ़ाई जाती है बस बच्चों को। ठीक है, फिर इसके बाद में उर्दू, तो उर्दू हमारे भारत में जैसे जम्मू कश्मीर में बोली जाती है। इसके बाद में उर्दू का प्रयोग हमारे उत्तर प्रदेश में भी बोला, किया जाता है, ध्यान रखना आप लोग। फिर इसके बाद कन्नड़, तो कन्नड़ कहाँ की भाषा है, ये कर्नाटक की। ठीक है, फिर इसके बाद तेलुगु, तेलुगु कहाँ की भाषा है, ये आंध्र प्रदेश की है और तेलंगाना की है। फिर इसके बाद तमिल कहाँ की भाषा है, तो ये तमिल तमिलनाडु की भाषा है। ठीक है, ये आपको ध्यान रखना है। तो इस प्रकार से यहाँ पर ये दूसरे प्रश्न का उत्तर भी समाप्त हो जाता है। अब इसके बाद देखिए तीसरा प्रश्न। तो प्रश्न तीसरा है कि पत्र लेखन की कला के विकास के लिए क्या-क्या प्रयास किए गए हैं, उनका उत्तर लिखिए। ठीक है, और जो पत्र लेखन है, तो पत्र लेखन की कला को बढ़ावा देने के लिए हमारी सरकार की ओर से क्या-क्या प्रयास किए जा रहे हैं बेटा, तो देखिए इसमें कुछ इसके प्रयास है। तो पत्र लेखन की कला और संस्कृति विकसित करने के लिए कुछ प्रयास किए गए हैं जो निम्नलिखित हैं। तो कौन-कौन से प्रयास हैं, तो पहला प्रयास देखिए कि स्कूली पाठ्यक्रमों में पत्र लेखन का विषय भी शामिल किया गया है। आ रहा समझ में? तो एग्जाम में आपसे पूछा जाएगा तो आपको लिखना है कि पहला तो ये है कि स्कूली पाठ्यक्रमों में पत्र लेखन का विषय भी शामिल किया गया है। तो आपने देखा होगा कि school में हमको पत्र लिखने के लिए आते हैं परीक्षाओं में, है ना, तो school के पाठ्यक्रम में इसे शामिल किया गया है। फिर इसके बाद दूसरा है कि भारत के साथ साथ दुनिया के अन्य देशों ने भी विश्व डाक संघ की ओर से पत्र लेखन कला को बढ़ावा दिया है। तो हमारे भारत में तो पत्र लेखन कला को बढ़ावा दिया ही गया है, साथ साथ जो विश्व डाक संघ है इसके द्वारा भी विश्व में पत्र लेखन कला को बढ़ावा दिया गया है, ये आपको ध्यान रखना है। अगला है कि विश्व डाक संघ ने उन्नीस सौ बहत्तर से 16 वर्ष से कम आयु के बच्चों के लिए पत्र लेखन प्रतियोगिता आयोजित करने का कार्यक्रम शुरू किया है। ठीक है, तो जो विश्व डाक संघ है तो विश्व डाक संघ ने विश्व के स्तर पर सभी देशों के स्कूलों में 16 वर्ष से कम आयु के बच्चों के लिए लेखन प्रतियोगिता का कार्यक्रम शुरू किया है। और यह कब शुरू किया था? तो यह उन्नीस सौ बहत्तर में, 1972 में शुरू किया था। ठीक है, ये आपको ध्यान रखना है। तो यह है हमारे प्रश्न तीन का उत्तर। तो आप लोग इसको अच्छे से समझ गए होंगे। अब आगे देखिए इसमें प्रश्न चौथा। तो प्रश्न चौथा है कि पत्र धरोहर हो सकते हैं लेकिन एसएमएस क्यों नहीं हो सकते, तर्क सहित अपना विचार दीजिए। ठीक है, अब आप सोचिए, हमने आपको बताया था जब हमने आपको पाठ पढ़ाया था अभी, ठीक है, और उसका जो भावार्थ हमने आपको समझाया था तो उस समय हमने आपको बताया था कि कोई भी एसएमएस धरोहर नहीं हो सकते लेकिन पत्र हो सकते हैं। ठीक है, तो देखिए इसमें इसका उत्तर क्या है। इसका उत्तर है उत्तर है कि पत्र धरोहर हो सकते हैं परंतु एसएमएस नहीं हो सकते। इसका कारण यह है कि पत्रों को हम भविष्य के लिए संभाल कर रख सकते हैं लेकिन एसएमएस को, संदेशों को हम जल्दी से भूल जाते हैं। आ रहा समझ में? जैसे जो पत्र होते हैं तो पत्र को हम कई दिनों तक संभाल कर रख सकते हैं, लेकिन क्या फ़ोन पर आए एसएमएस को हम संभाल कर रख सकते हैं क्या? नहीं रख सकते, कुछ समय के बाद हम डिलीट कर देते हैं। आ रहा समझ में? इसके बाद फिर अगला होता है कि हम थोड़े से ही एसएमएस संदेशों को याद के रूप में रख सकते हैं, बस थोड़े बहुत एसएमएस को हम याद के रूप में रख सकते हैं, ज़्यादा नहीं रख सकते क्योंकि हमारा जो फ़ोन होता है उसके मेमोरी फुल हो जाएगी, मोबाइल हैंग होने लगेगा, इसलिए हमको डिलीट करना पड़ता है, हमारी मजबूरी है, है ना। इसके बाद फिर अनेक महान हस्तियों द्वारा लिखे गए पत्र ही उनकी धरोहर होती है। ठीक है, तो जो महान लोग होते हैं उनके द्वारा जो पत्र लिखे गए हैं ये धरोहर का कार्य करते हैं, धरोहर होती है वह। फिर इसके बाद में दुनिया के अनेक संग्रहालयों में जानी मानी हस्तियों के पत्रों का संकलन सहेज कर रखा गया है। तो हमारे भारत में जो संग्रहालय बने हुए हैं उन संग्रहालयों में बड़े-बड़े देश के हस्तियों के द्वारा लिखे गए पत्रों को संभाल कर रखा गया है। ठीक है, इसके बाद फिर अनेक पत्र देश, काल और समाज को जानने समझने का असली पैमाना है। आ रहा समझ में? तो इसमें हम देखते हैं कि हमारे देश में बहुत सारे पत्र हैं जो देश, काल और समाज को जानने का, समझने का एक असली पैमाना होता है, क्योंकि पत्रों से हमें पता चलता है कि हमारा भारतीय समाज कैसा था, ठीक है, किस प्रकार की विचारधारा रखता था, यह हमें पत्रों से पता चल जाता है। इसके बाद फिर आज़ादी के पहले स्वतंत्रता संग्राम के दिनों में जो कुछ अंग्रेज अफसरों ने अपने परिजनों को पत्र में लिखा, वे आगे चलकर अत्यंत महत्व की वस्तु बन गए। मतलब यह हुआ कि हमारे भारत में जो स्वतंत्रता सेनानी होते थे, वे अपने परिवारजनों को जब पत्र लिखते थे तो वे पत्र आज भी हमको देखने को मिलते हैं और ये पत्र आगे चलकर अत्यंत महत्व की वस्तु बन जाते हैं। ठीक है, इन पर रिसर्च भी किया जाता है, अनुसंधान भी किया जाता है। फिर इसके बाद में पंडित जवाहरलाल नेहरू, महात्मा गांधी, भगत सिंह जैसे महान हस्तियों द्वारा लिखे गए पत्र धरोहर बन चुके हैं। तो हमारे भारत में जो महान नेता थे या जो महान हस्तियाँ थी, उन्होंने जो पत्र लिखे थे वे पत्र आज धरोहर बन चुके हैं, उनको धरोहर के रूप में सहेज कर रखा गया है। ठीक है, तो ये है प्रश्न चौथा और उसके उत्तर। अब इसके बाद देखिए प्रश्न पाँच। प्रश्न पाँच है कि क्या फैक्स, ईमेल, टेलीफोन तथा मोबाइल चिट्ठियों की जगह ले सकते हैं? आ रहा समझ में? तो जो प्रश्न पांचवा है ये आपसे पूछा जा रहा है कि आज हम जो एसएमएस करते हैं, मैसेज करते हैं, फैक्स करते हैं, ईमेल करते हैं, टेलीफोन और मोबाइल, क्या ये चिट्ठियों की जगह ले सकते हैं? तो इसका उत्तर क्या है, तो ये देखिए आगे आप। तो फैक्स, ईमेल, टेलीफोन तथा मोबाइल ये पत्रों या चिट्ठियों की जगह नहीं ले सकते। क्यों नहीं ले सकते, इसका कारण क्या है? तो इसका कारण यह है कि पत्रों को हम लंबे समय तक सहेज कर रख सकते हैं, जबकि इन्हें एसएमएस को सहेज कर नहीं रख सकते। आ रहा समझ में? तो जो हमको पहले पत्र मिलते थे या हम पत्र भेजते थे तो हम उसको संभाल कर रखते थे, सहेज कर रखते थे, लेकिन आजकल ये एसएमएस को हम संभाल कर नहीं रख सकते। ठीक है, इसके बाद फिर पत्र के अलावा अन्य संचार साधनों को संभाल कर रखना संभव भी नहीं है। पत्र ही एक ऐसा माध्यम है जिसे हम संभाल कर रख सकते हैं, बाकी और किसी संचार के साधन को आप संभाल कर नहीं रख सकते। ठीक है, इसके बाद फिर पत्र लाने वाले डाकियों को देवदूत माना जाता है, जबकि अन्य साधनों को इतना महत्वपूर्ण स्थान नहीं दिया जाता। पहले हम देखते थे कि हमारे भारत में, हमारे देश में, हमारे किसी भी गांव में, शहर में डाकिया के द्वारा हमें पत्र दिया जाता था। तो वह डाकिया जब हमें पत्र लाकर देता था तो हम उसका बहुत बेसब्री से इंतजार करते थे। फिर इसके बाद में वही डाकिया हमें कभी-कभी मनी ऑर्डर भी लाकर देता है, तो उसे हम देवदूत के रूप में समझते हैं। हमने उसे देवदूत का स्थान दिया है। क्या इतना बड़ा स्थान, इतना महत्वपूर्ण स्थान हम किसी संचार के साधन को दे सकते हैं क्या? नहीं दे सकते। ठीक है, तो इस प्रकार से हम देखते हैं कि ये जो टेलीफोन है, फैक्स है, ठीक है, मोबाइल है, ये चिट्ठियों का स्थान नहीं ले सकते, ये चिट्ठियों की पत्रों की जगह नहीं ले सकते। ठीक है, तो फ्रेंड, इस प्रकार से हमारा यहाँ पर ये पांचवा प्रश्न भी समाप्त हो जाता है। तो I hope आप लोग ये प्रश्नों के उत्तर अच्छे से समझ गए होंगे। तो देखते रहिए बच्चों हमारे कल्याणी आई एस एकेडमी के सभी वीडियोस जो आपकी सफलता में महत्वपूर्ण भूमिका निभाते हैं। Thanks for watching.